दोस्तों हमारा जो देश है वो हम सभी जानते हैं काफी सुन्दर यात्राओं के लिए प्रसिद्ध है पूरे दुनिया भर में पर आप जानते हैं एक ऐसी यात्रा है जहां कहते हैं कि सिर्फ और सिर्फ बुलावा आने पर ही आप उस यात्रा में शामिल हो पाते हैं जी हाँ आप लोगों ने बिलकुल सही पहचाना है वो है श्री माता वैशनो देवी की यात्रा जी हाँ तो आज के यात्रा प्रारम होगी दिल ले यानि भारत की राजधानी से करेंगे इंडिया की सेमी हाइट स्पीड नेटवर्क जो कनेक्ट हो चुका है अब कट्रा रेल् स्टेशन से और इस पे चलती है ट्रेइन वंदे भारत येस ये ट्रेइन सेट जो एक एडवांस टेक्नॉलजी के साथ शुरुआत हुई है जिसकी तो आज उसी के मात्यम से पहुचते हैं वैशनों देवी तक और जानते हैं कि किस प्रकार की सुविधाएं मिलती हैं कैसे अल सुवाद कैसा है क्या क्या सुविधाएं हैं हमें इस एडवांस ट्रेंड सेट में और करते हैं पूरी यात्रा तो मैं तो इस यात्रा के लिए काफी ज़ादा एक्साइटिड हूँ आशा करती हूँ कि आप सभी लोग भी बहुत जादा होंगे तो चलिए प्रेम से बोलो जय मातादी करते हैं शुरुआत पूरी यात्रा की मेरे साथ मेरे चानल रेडियो आक्टिव रुची पे सुदोस्तों आप सभी को मेरा प्यार भरा शुब प्रवाद फिलहाल मैं हूँ देश की राजधानी दिल्ली में और देश की राजधानी का दिल है यहां का रेलवे स्टेशन जो की है नई दिल्ली रेलवे स्टेशन सुबवाद 6 बजे जो है इसका डुपाचर यहां से हो जाता है और ठेड अपनी कहानी सुनाने के लिде तयाग हो जाती है देखते हैं क्या कहानी है और चलिए शुरुआत करते हैं आज की जर्णी की और इसके ही साथ मैं लेट हो चुकी हूँ इसलिए मुझे भागते ही सीधे ट्रेन में रुखना है यार बाकी सब तो बहुत बढ़ी आए लेकिनी जो सुभा सुभा के जो early morning departures होते हैं चाहे वो flights के हों चाहे वो trains के हों सर को बिल्कुल पगला देते हैं राइट इसलिए आप लोग थोड़ा सा ध्यान दे क्योंकि मैं जब यहां जैसे भागते दौरते पहुंची हूँ सिर्फ पांच मिनट बचे थे और मैं पहुंच गई हूँ यहां पे अब तीन मिनट में मे सब्सक्राइब करें चलते हैं आगे की जाने को दिखाते हैं आपको अंदर का इंट्रेन का जो वर्स्ट लुक है वो तो काफी ज्यादा रैविशिंग लगता है लाइटिंग जो थी वो काफी एमपल अमाउंट आफ लाइटिंग दिखी लगेज सिस्टम सब कुछ बहुत अच्छा था सामने जो वर्स्ट लुक में डॉर दिखता है वो एक आटमाटिक डॉर है इसलिए आपको यह ध्यान रखना है कि हमेशा जब ही भी आएं तो ओन टाइम आएं पिकुज यह अगर क्लोज हो जाएंगे तो आपको एंट्री नहीं मिल पाएगी जो पूली ट्रे जो ट्रेन में ऑपरेटर्स हैं उनसे बात कर सकते हैं पैंट्री मिल जाती है सारे कोचिस के पास अपनी सेप्लिट पैंट्री है जहां पर आपकी खाने पीने की सारी सोविदाओं का ध्यान रखा जाता है और देखिए आप जभी भी इस ट्रेन में आएं तो ये ध्यान रखें आप कौन सी ट्रेन में चड़ रहे हैं क्योंकि ऐसा भी बहुत केसेस में हुआ है कि लोग गलत वंदिय भारत में चड़ गए हैं CCTV cameras भी installed हैं आपकी safety के लिए और बहुत सारे ऐसे features हैं जो की train को काफी advanced technology से भरा हुआ obviously बना देते हैं and I feel proud as an Indian ये सब चीज़ें देखके और finally यहां आप देख रहे हैं कि हमारा departure हो चुका है तो एक बार फिर से जैकारा शेरा वाली का बोल साचे दरबार की जै मेरा पूछें के feeling कैसी है तो इसका जवाब मुश्किल है बहुत मुश्किल है देना क्यूंकि मुझे लगता है जब इस एरा में हम बहुत जाते हैं जहां पर हम इतनी advanced चीजों को देख पाते हैं तो हमें भारत का एक बदलता रूप काई सुन्दर रूप दिखता है तो जब यहां पे आई होना है तो एक भारतीय होने पे बहुत ही गौरवानवित होती हुए बहुत से लोग ना compare करते हैं चीजों को कि वहां ऐसा है और यहां पे ऐसा नहीं है तो मुझे नहीं लगता, मुझे लगता है सबसे जाला जो महत्वपूल चीज है वो है इन स्परीके की किसी दी चीज की शुरुआत करना तो हम लोग ने अभी तो शुरुआत करी है ऐसे ही different proposed projects है जो कि भार्थी गौवर्मेंट के द्वारा भार्थी सरकार के द्वारा proposed करे गए हैं तो देखने के लिए वो युग तयार हो जाएए क्योंकि शुरुआत तो भारत ने कर दी है अब इस जर्णी के शुरुआत आप मेरे साथ कर दिए देखिए कि आखे हम माता वैश्नो देवी कट्रा तक किस प्रकार पहुचेंगे और किस प्रकार के नजारी देखते हुए हम अपने दिल को संतुष्टी पहुचाएंगे तो फ्रेम से दूनों जय मापादी लेट्स स्टार्ट इजरुआत सुगाइस चलिए अंदर चलते हैं और आपको दिखाती हूँ सीट पे अच्छी क्या क्या चीज़े प्रोवाइड करी कही है यह चैर कार है जिसके लिए आपको लगपक सोरा सोर रुपाप करने पड़ सकते हैं सामने यह आपको दिखती है एक ट्रेटेबल, वुटरेस्ट और बॉटल होल्डर्स नीच ही अगर आप देखेंगे आपकी सीट के तो आपको चार्जिंग पॉइंट्स भी दिख जाएंगे जिससे कि आपना फोन, लापटॉप्स आपको चार्ज कर सकते हैं सबसे पहले आए हुए महमान से हम पानी ही तो पूछते हैं तो चलिए यहाँ पर हमें मिल जाती है एक लीटर की बॉटल और साथ ही में मिल जाता है हमें टी का सेट और देखिये जरा इधर जरा देखिये सुभा के वो नजारे जहां पे सुरज खटखटा रहा है कि अरे उठ जाईए क्योंकि आज आप वैशनु देवी की यात्रा पे हैं दिल्ली जैसे सरावोर हो चुका है धुंद में सर्दी जो थी वो कड़कडा के की थोड़ी सी पड़ रही थी और हमें तो भाई महुत मजा आ रहा था सामान को बिल्कुल उपर रख दिया गया था और अभी देखिये कुछ ही देर में हमें सब होगी चाय जी हां सुभा सुभा के इस तरीके के नजारों को देखते हुए जहां हम सोनी पत के पास पहुँचने वाले हैं और स्पीड जो है वो ज़रा देखिये 130 वैसे तो ये ट्रेन 180 की रफ़तार तक चल सकती है बड़ फिलहाल क्योंकि ट्रैक्स अभी उतने कंपाटिबल नहीं है इसलिए फिलहाल जो स्पीड है वो 130 की स्पीड के आज पास जो हमाई ट्रेन है वो शल्ती है अच्छा बताइए पानी की बाद हम क्या पूछते हैं महमानों से चाए जी हाँ तो बिल्कुल ऐसा लगवा है जैसे घर की जैसे ट्रेट हो रहे हैं तो हमें यहाँ पे सर्फ हुआ है कुकीज ये मेरे हमेशा फेवरेट रहे हैं और ये जो है चाए इलाइची फ्लेवर की चाए मसाला चाए मज़ा आने वाला है यार विकस आपको ये पाउचेज मिल जाते हैं चाए को करते हैं और पीते हैं सुभा की गर्मा गरम बंदे भारत की चाए जी हाँ ये स्पेशल चाए है क्योंकि इसमें मुझे लगता है कि माता का तो आशिरवाद है कि हमें इस ट्र और कुछी दिर में हम सोनी पत को क्रॉस करते हैं सोनी पत से निकलने के बाद हमारी गारी पहुंचे की सीधे अब पानी पत में पानी पत का नाम सुनते ही क्या आपके दिमाग में भी वही आया जो मेरे दिमाग में आया चलिए मैच कर लेते हैं मुझे तो पानीपत की सबसे पहली लड़ाई याद आई पानीपत यानि युद्तों का महदान सबसे पहले यहाँ पे हुई थी जब मुगल आये थे यानि बाबर 1526 में भारत आया था और लोधी वंच के इब्राहिम लोधी यानि लास्ट लोधी जो कि डेली सेल्टिनेट के थे उनसे लड़ाई हुई थी सबसे पहले जो यहाँ पे बारूत का इस्तमाल हुआ था भारत में तो इसे ही से हम जानते हैं कि पानीपत में तीन तरह के युद्ध हुए हैं तो पहला युद्ध तो यही था क्यूं सही कहा न वापस आगई हिस्ट्री बुक्स की यादें कभी-कभी बहुत डर लगता था हिस्ट्री से आपको भी लगता था तो जरूर बताईएगा लेकिन आज उतना ही प्यार है मुझे जरा सामने के अदबुत नजारे को तो देखिए सूरज की लालिमा क्या साथ दे रही है लहला हाते खेतों का नजारा थोड़ा सा कुछ ट्रेन में बैटके अदबुत सा ही नजार आता है ऐसा लग रहा है कि तन बदन में जैसे एक अलग सी बिजली कौन्थ गई हो जब माता का नाम लेते हैं और ऐसी नजारों का सामना होता है और उपर रखे कचा कच भरे सामानों से आपने अंदाजा लगा लिया होगा कि ट्रेन में आखिर कितने सारे लोग थे आज की यात्रा में और कुछ ही देर में हमें बहतरी नजारे दिखने लग जाते हैं समझ में आ रहा है कि हम पंजाब में हैं और पंजाब में हूँ अगर हरा रंग आपको चारों तरफ ना दिखाई दे ऐसा हो सकता है लहलाते खेट चारों तरफ जैसे अपना आशियाना बना के बैठे हो ट्रेन्स चोटे छोटे छोटे रेलवे स्टेशन से निकलती चली जाती है एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक कभी-कभी लगता है कि यहां उतर के देखूं कि आसपस कौन लोग रहते हैं, क्या करते हैं, छुट-छुटे फार्मस वगेरा जे उनसे जाके मिलूं, उनकी कहानी जानूं, बहुत अच्छा लगता है, इन सारे नजारों को पंजाब में देखते हूं इतर का थोड़ा ध्यान दिया गया, और हमें सर्भ होई the second meal of the day, जी हां, सुबह हमने चाय और कुकीज मिली थी, अब मिले हमें सैंविच, छोले, कुल्चे, साथ में ही मिल जाता है हमें दही, और देखिए, वेज कटलेट भी प्रवाइड किया गया है, और ओर्डिनेरी जो क केक सोते आपने देखा होगा, साथ में एक सैनेटाइजर, और देखिए, अब समय है कि मैं जारा ये गर्मा गरम टेस्टी से कुल्चे, आपको टेस्ट भी करके बताऊं कि आकरी दिन सब का टेस्ट कैसा है, फाइनली, मिल तो आक्चुली बहुत सुंदर लग रही थी तो चलिए टेस्ट भी कर लेते हैं, यार जो हमें साथ में वेच कटलेट जो दिया गए था, उसकी प्रेजेंटेशन मुझे काफी अच्छे लगी क्यूंकि उपर से कुरकुरे, अंदर से सौफ्ट लग रहे थे बिलकुल, और स्टफिंग भी अंदर काफी ज़ादा लाज जवाब लग रही थी, so I guess जैसा भेस, वैसा टेस्ट, अंद सान्विच के अगर बात करी जाए, तो मुझे ब्रेड और चीज दोनों इफ्रेश लगे, तो टेस्ट भी मुझे काफी अच्छा लगा उसका, यह सुपर, अब इसके आगे की कहाने, यह मूं खत्प होने के अब इसके अबाला केंट, और दो मिल्ट के सापपच के लिए, सिर्फ हम जंप करके उतारी सकते हैं, और यह हैं अबाला केंट, मैं अजाद है निरू कुमी दो मिल्ट के सापच है, so let's go inside, इससे पहले की दर्वाजे बंद होगा है, समझे वह हम बिल्कुल भी नहीं चाहत कि वरना मुझे यही रहना पड़ेगा, वैसे कुछ बुराई नहीं है, पर अम्बाला केंट मुझे उतार्मा इसलिए था, क्योंकि मैं एक खुद आर्मी केद हूँ, और अम्बाला जो है यार, इसके बादे में अगर मैं जितना बताऊंगी ना कर दो हमारी यादे इससे अम्बाला केंट से बादे में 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 अम्बाला केंट से बाद जिस तरीकी के नजारे दिख रहे हैं लाजबा मतलब कहते है ना प्रकृती के सुंदाता अविश्वस नहीं होती है उसी प्रकार जिस तरीकी के नजारे देखते आ रहे हैं यूड़ी से चैसे हर्याना, पंजाब उस तरीकी से कि फाइनल ही हम लोग बहुत जाते हैं जबू अब ही हम लोगों ने अंबाला कैंट में जस प्रकार का भोजन किया है मुझे नहीं लग रहा कि मैं लंच करने के अब लायक बिल्कुल भी बची हूं मुझे बिल्कुल भी ऐसा नहीं लग रहा बिकर आएम फुल और इतना जादा खाना है क्वांटिटी इतनी जादा है कि समझ नहीं आता यार कि इसको खाना कैसे बहुत मुश्किल है यार बहुत सारा खाना का जाना बहुत सारा है तो मेरा पेट है नहीं इतनी फैंकर दरीकेट से खोल है बट कैसी लग रही है आपको ये कहानी जरूर बटाईएगा सिभाई ठोम बाला सब लोग बटाईब खता अक दूह नहीं है जियु है रही है थाल का दाध ऑफित्य थैंकर दाध कर भूशर रही है Afghanistan अधि धल्मज करप promise सारा है आफको आपको एान आपको तो चलिए खुल जा समसम करते हुए हम लोग अंदर के तरफ बढ़ते हैं डिस्प्ली बॉर्ट्स पे आपको सारी जानकारिया मिल जाती है कि क्या स्पीड से हमाई ट्रेन चल रही है साथ ही में कौन सा नेक्स रेलवी स्टेशन आने वाला है सब आपको अन्नाउंस किया जाता है कौन से तरफ के दर्वाजे खुलेंगे वो भी आपको बताया जाता है तो साई इंफोर्मेशन आपको ट्रेन के अंदर बैठे बैठे मिल जाती है अंकल को खाना बहुत अच्छा लगा खाना अच्छा था ना खाना नंकल के प्रवlya के अपको खानागे आपको ऋबया जाता है कि सी ह壞ा था मेelा है अंकल जारहे हैं जाम्मू मेशन अरा मजे के अच्टार का आच्छा अच्टा हुआट है पताने चल्टा के रंच में खाएंगे क्या देखते हैं फिर भी और कुछी देर बात आप देखेंगे तो कुछ लोग चड़ेंगे आप चाहें तो एक पैसेंजर एंटेटेन्मेंट के सुविदा है उसका लुफ्ट उठवा सकते हैं लो कर लो बात बातो बातो में हम लोग लुदियाना भी अब पहुँच गए हैं सोनी पत पानी पत अंबाला कैंट को पार करके फाइनली गाड़ी हमारी आ गई है लुदियाने विच तो चलिए लुदियाने को भी टच करते हुए आगे बढ़ते हैं यहीं भी मुझे पता च चलां कि भाइक जो केटरिंग है हमाएं लंच की वो यहीं से लोड हो रही है तो दोस्तों पिंजाब दे लुद्याने विचाब सब लोग अपर सौगे थे हम लुद्याना पहुंच चुके हैं और यह है हमारी बंदे भारत का दूसरा हॉल्ट टोटल तीन हॉल्ट जो हैं वो हमारा जो हॉल्ट आएगा अपने जम्मु तभी जो की बारह बच के अर्थे मिनट पे आएगा वो तीसरा हॉल्ट नगा उसके बाद सीधे जम्मु तभी के बाद पहुचेंगे कट्रा दुपहें को दो बचे तो तो सिरे दो मिनट का फॉल्ट है और अब इस पहले वाले पर यहां पे अपने पेटरिंग वेटरिंग चड़ रही है तो इसके बीच पे हैंपर नहीं करना चाहती हूँ जब हमारा जम्मु तभी आएगा उसके बाद के जो कट्रा तक के जो नजारे हैं वो बहुत ही बहतिनी होने वाले है लुद्याना है पंजापना नहीं है और अगर यह बंद उचाता तो क्या करते हैं अच्छा वह आगे बाले से सभी बच गए और बस दर्वाजे यहां के बंद हो चुके हैं सामने खड़िये धनबात फिरोजपुन और यहां से हमारा डिपार्चर लुधियाना से हो चुका है जम्मू तभी के लिए अब यहां से तो मुझे आपको ऐसे ही दिखाना पड़ेगा क्योंकि हमाई ट्रेन हो जाती है बंद वैसे तो थोड़ा सा खेद जरूर लगता है कि मैं आपको बाहर से चीज़ों को नहीं दिखा पा रही लुधियाना तक हम इस पूरी जर्णी का फेज वान कम्प्रीट कर चुके हैं लुधियाना से हम लोग कैसे पहुँचे कट्रा तक उसकी जर्णी आप सेकंड पेज में देखे हैं और जितना प्यार आप इस वाज़े वीडियो को दे रहे हैं आशा कर दी हूंकि उतना ही प्यार आप सभी लोग फेज टू को भी देगे दिल से शुक्रिया इ में के लिए पेस्टू का इंतिजार के लिए जल्दी पेस्टू आपके सांगी होगा और हम बहतेरी नजारों को देखते हुए पहुँच जाएंगे जमू तभी से सीदे कट्रा की और तो इस रीडियोक्ति विची साइन उप टोड़ी तिल आप सी यू अगान इन नेक्स जल्दी ही मिलते ही तो प्रेम से गुदिया जाएंगे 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 जाएंगे